परिचे इन तस्वीरों को देखो, ये तीनों तस्वीरें दिन का अलग-अलग समय दिखाती हैं, ये सुबह का समय है, ये दोपहर का समय है, ये रात का समय है, हम अपना काम समय के अनुसार करते हैं, हम सुबह उठते हैं, दोपहर में भोजन करते हैं और रात में पढ़ते हैं और ये समय है एक खास काम करने का, ये समय है पाट शुरू करने का क्या आप जानते हैं कि इस समय दुनिया में सभी बच्चों के लिए समय एक समान नहीं होगा? जब आपके जागने का समय होता है, तो दुनिया में कहीं और बच्चों के सोने का समय हो सकता है दोस्तों, पहले आईए समय बताना और समय से जुड़ी दूसरी बातें सीखें आओ सीखें समय बताना समय बताने के लिए AM और PM का प्रयोग करना समय के बारे में तथ्यों की सूची बनाना समय से जुड़े सवालों को हल करना समय से जुड़े तथ्य जैसा की हमने अभी देखा कुछ जगहों पर दिन निकला हुआ है तो कुछ स्थानों पर रात हो सकती है हम दुनिया में जब एक से दूसरी जगह जाते हैं तो समय बदल जाता है समय जानने के लिए घड़ी की मदद ली जाती है देखिए जैसा की आप जानते हैं घड़ी की तीन सुईया होती है छोटी सुई घंटा बताती है लंबी सुई मिनट बताती है और पतली सुई सेकंड बताती है आपने देखा होगा की घड़ी की सभी सुईया एक ही दिशा में घूमती है 22 दाइन योर इसे कहते हैं घड़ी की दिशा इसकी उल्टी गती को कहते हैं घड़ी से उल्टी दिशा आपने अलग-अलग आकारों की घड़ियां देखी होंगी ऐसी भी घड़ियां होती हैं जिने आप हाथ पर बांधते हैं उन्हें wrist watch यानी कलाई घड़ी कहते हैं। आपने दीवारों पर लगी घड़ियां भी देखी होंगी। और ऐसी घड़ियां भी होती हैं जिन्हें इमारतों पर लगाया जाता है। समय बताना आईए अब समय बताना सीखें। आप सबको पांच की टेबल यानी पहाड़ा आता है। चलिए इसे फिर से दोहराते हैं। स्क्रीन पर पांच का पहाड़ा नजर आ रहा है। आप आसानी से समय बता सकते हैं। अगर आपको पांच का पहाड़ा आता हो तो मिनिट और घंटे की सुईयों को अलग-अलग पढ़ा जाता है। घंटे की सुई की स्थिती जानने के लिए हम घड़ी पर लिखी संख्याओं को पढ़ते हैं। और मिनिट की सुई की स्थिती जानने के लिए हमें छोटी डिविजन यानी हिस्से को पढ़ना होता है। मिनिट जानने का एक और तरीका भी है कि संख्या को 5 से गुणा कर दिया जाए। जब मिनिट वाली सुई दो पर होगी तो घड़ी दिखाएगी 10 मिनिट यानी 5 को गुणा किया 2 से। ये घड़ी दिखा रही है कि 10 बज कर 10 मिनिट हुए हैं। इन तस्वीरों को देखिए। दोनों घड़ीों में 9 बजे हैं। पर क्या दोनों तस्वीरों में कोई अंतर नजर आ रहा है। एक में दिन का समय है और एक में रात का समय है। पर आप ये कैसे बताएंगे कि सुभा के 9 किसमें बजे हैं और रात के 9 किसमें बजे हैं। आईए मैं आपको बताता हूँ। किसी घड़ी में 12 संख्याएं होती हैं। आप जानते हैं कि दिन में 24 घंटे होते हैं। इसलिए आधी रात से दोपहर 12 बजे तक के समय को यानी 12 घंटों को ए-म लिखा जाता है। दोपहर से लेकर रात 12 बजे तक के अगले 12 घंटों के साथ पी-म लिखा जाता है। उदाहरण 1 सारा 7-10 ए-म पर सैर के लिए जाती है। वह आधा घंटा सैर करती है। आईए समय से जुड़े कुछ दिल्चस्प सवालों को हल करें। आधा घंटा सैर करती है। उदाहरण 2 रॉबर्ट अपनी आँटी के घर जाने के लिए ट्रेन में 7 ए-म पर रवाना होता है। इस यात्रा में 12 घंटे लगेंगे। रॉबर्ट अपनी आँटी के घर कितने बजे पहुँचेगा। बारा घंटे के बाद 7 पी-म होगा। इसलिए रॉबर्ट अपनी आँटी के रेलवे स्टेशन पर 7 पी-म पर पहुँचेगा। हमने क्या चर्चा की? घडी दुनिया में अलग-अलग जगों पर अलग-अलग समय दिखाती है। सभी घडियों की सुईयां एक ही दिशा में घूमती है। घंटे को जानने के लिए हमें घडी पर लिखी संख्या पढ़नी होती है। मिनिट जानने के लिए हमें घडी पर लिखी संख्याओं को 5 से गुणा करना होता है। 12 घंटे वाली घडी पर 24 घंटे दिखाने के लिए हम ए-म और पी-म का इस्तिमाल करते हैं।